Hello friends, welcome back to my channel, this is Vasi. चलिए देखते हैं कल मार्केट का हो सकता है, कौन से Stocks आप ट्रेड कर सकते हो, इसके पीछे का लॉजिक क्या है। कल हम लोगों ने क्लियरली डिस्कशन किया था, मार्केट अगर गैप अप खुलता है it will going to hit the resistance, इसके कारण ये वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है। मॉर्निंग आवर में नो डाउट एक ट्रेंड तो मिला इसको, लेकिन इन द एंड में थोड़ा सा वॉलेटाइल होकर ये क्लोज दिया है। दोनों साइड यहाँ पे मोमेंटम हुआ है। अभी एक इंटरेस्टिंग स्टेज पे क्लोज हुआ है। 35,400 अभी ये इतना इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस नहीं है। इवन 35,000, 34,900 ये भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट नहीं है। द रीजन यहाँ पे ऑलरेडी ये लेवल से एक बार सेल आ चुका है और ये सेकेंड टाइम आ चुका है। अगर ये क्रॉस करता है तो मोमेंटम आ सकता है। और 35,000, 35,000, 34,900 ये लेवल कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहा है तो ये लेवल सपोर्ट नहीं है। एक या दो दिन के अंदर आपको एक अच्छा ट्रेंड दिखने मिलेगा। इधर साइड ऊपर अगर ब्रेक करता है तो मोमेंटम आ सकता है या फिर डाउन साइड, लेकिन एक ट्रेंडिंग मार्केट आपको एक अच्छा देखने के लिए मिल सकता है। तो हम लोग ट्रेड क्या प्लान करेंगे, नो डाउट हमारे लिए अभी रेंज 35,400 के ऊपर ही हम लोग बाई करने वाले हैं और 35,000 के नीचे हम लोग उसको सेल कर सकते हैं। स्टॉप लॉस क्या रहेगा, लेट से फ्लैट खुलने का दिए इसके नीचे ब्रेकआउट ब्रेकडाउन देता है और मोमेंटम डाउन साइड होता है, हम लोग 60 टू 70 रुपीज़ का स्टॉप लॉस डाल के इसको सेल कर सकते हैं। फिर एक फ्रेश लो बनाएगा, क्योंकि इसी लेवल के आसपास कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहा है, अगर कंटिन्यू करता है तो इस सेलिंग के साइड प्रेशर रहेगा। अगर गैप अप खुल के 35,400 के एक 15 मिनट के कैंडल सस्टेन करता है तो फिर उसके बाद हम लोग इसको बाय कर सकते हैं 60 टू 70 रुपीज़ का स्टॉप लॉस डाल के वन इस टू टू आपका टारगेट होना चाहिए। मॉर्निंग में बहुत बड़ा गैप अप खुला, इसलिए मैं आपको बार बार बताता हूँ जब भी मार्केट में बड़ा गैप अप खुले, सेलिंग का प्रेशर था, गैप अप खुला तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस हिट करने वाले हैं। ये क्लोजिंग प्राइस मैंने आप लोगों को बताया था, ये एक सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाला है। सिमिलर लेवल पे ओपन हुआ, सेलिंग आया और कल के क्लोजिंग प्राइस के आसपास ये थोड़ा सा वेट करने के बाद समय मिडिल ऑफ द डे पे कहीं पे क्लोज हुआ है। तो कल वेट करते हैं दोनों साइड सपोर्ट रेजिस्टेंस है, कौन से साइड ब्रेकआउट देता है। ये बीच के अंदर ट्रेड मत कीजिए क्योंकि यहाँ पे आपको कंफ्यूजन क्रिएट होगा। तो एक बार ब्रेकआउट देने दीजिए, ये ब्रेकडाउन देने दीजिए। 35,000 के नीचे एक सेलिंग आएगा, thirty three, thirty five thousand four hundred के ऊपर एक बाइंग आएगा। निफ्टी अगर हम लोग 15 मिनट चार्ट्स में देखेंगे, यहाँ पे एक रेंज था, इसके ऊपर अगर ये फ्लैट खुल के क्रॉस होता तो एक अच्छा मोमेंटम हो सकता था। बहुत बड़ा गैप अप खुलने के कारण यहाँ पे ये मोमेंटम सस्टेन नहीं हुआ क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस लेवल पे ओपन हुआ था। समवेयर अराउंड 16,550, 580 एक, एक रेजिस्टेंस लेवल था। सेलिंग की तरफ आया, कल के क्लोजिंग प्राइस में ये सपोर्ट लिया और यहाँ पे क्लोज दिया है। अभी हम लोग इसको बाय कर सकते हैं अगेन 16,550 के ऊपर ही हम लोग इसको बाय कर सकते हैं। करेंट लेवल पे बाय मत करना क्योंकि यहाँ पे रेजिस्टेंस है, एक बार इसके ऊपर क्लोज दे दे तो हम लोग इसको इजीली बाय कर सकते हैं। लेकिन सेलिंग अगर हम लोग देखेंगे नीचे की साइड में एक ट्रेंड लाइन दिख रहा होगा 16,400, 480 इंटरेस्टिंग रहेगा। ये लेवल कैसे डिफेंड करता है, अगर इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है तो 16,420, 400 ये इतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं है क्योंकि मल्टीपल टाइम ट्रेड हो चुके हैं और एक बार आता है तो यहाँ पे ब्रेकडाउन हो सकता है, तो एक सेलिंग का प्रेशर रह सकता है। ये पॉइंट थोड़ा ध्यान में रखना। कल सेलिंग के साइड थोड़ा हम लोग प्रीफर कर सकते हैं। मार्केट अगर फ्लैट खुल के मॉर्निंग our में 16,480, 470 ये क्रॉस करता है, अगर ये बाइंग के साइड जाता है तो will going to wait for another day. एक कंफर्मेशन चाहिए, एक अच्छा क्लोजिंग चाहिए, उसके बाद फिर हम लोग इसको बाई करेंगे। चलिए भी हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे एक ब्रेकआउट लेवल पे ये वेट कर रहा है, स्लो एंड स्टडी ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है और ये स्टॉक मैंने आप लोगों को होल्डिंग के लिए बताया था और इसको अभी भी होल्ड कर सकते हैं। 682 के ऊपर आप लोग इसको बाई कर सकते हो। Stop loss three to four, four to five rupees का होना चाहिए। वन इस टू टू आपका टारगेट रहेगा। 700 के ऊपर ये ट्राई कर रहा है एक क्लोजिंग देने के लिए। इसके ऊपर मोमेंटम अगर क्लोज देता है, एक अच्छा मोमेंटम आने वाले टाइम में अपसाइड और कंटिन्यू रहेगी। नेक्स्ट स्टॉक डिविस लैब अगर देखेंगे, इसका प्राइस स्ट्रक्चर अगर आप लोग देखोगे ये मोमेंटम अपसाइड हो रहा था, अभी थोड़ा सा ये सेलिंग प्रेशर में आया है। लेकिन एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन कंटिन्यू हो रहा है। एक कैंडल इसके ऊपर क्रॉस किया था, मोमेंटम भी आया था, लेकिन उसके बाद ये फिर नीचे ट्रेड करना स्टार्ट किया। 4880 के ऊपर या फिर 78 के ऊपर हम लोग इसको बाय कर सकते हैं। दस रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा, वन इस टू टू आपका टारगेट होना चाहिए। कल इसको फ्लैट खुलना चाहिए, एक अच्छी जगह पे क्लोजिंग, क्लोजिंग दिया है क्योंकि फोर्टीन, अ, 4800 के आसपास सपोर्ट है। यहाँ से अगर ये मोमेंटम करता है तो इसको एक क्लोजिंग देना चाहिए। नियर अबाउट अगर 5000 के आसपास कहीं पे क्लोज देता है, इस तरीके का कैंडल बनाता है आने वाले टाइम में और एक हाई देखने के लिए आपको मिल सकता है। एक अच्छे लेवल पे है, टर्न अराउंड दिख रहा है, तो हम लोग यहाँ पे बाय कर सकते हैं अगर ये फ्लैट खुलता है। नेक्स्ट स्टॉक है एमजीएल देखेंगे, लास्ट थाउजेंड इलेवन हंड्रेड के नीचे जहाँ पे सपोर्ट था उसके नीचे ये ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया है। शार्प सेलिंग हुआ, यहाँ पे वेट किया, ये सपोर्ट और इंपॉर्टेंट रहा नहीं, फिर ब्रेकडाउन हो चुका है। अभी अगर 1082 के नीचे ये निकलता है, फोर रुपीज़ का स्टॉप लॉस रहेगा, वन इस टू टू आपका टारगेट रहेगा। 1060 के आसपास कहीं पे नेक्स्ट सपोर्ट दिख रहा है तो एक अच्छा स्पेस है इसके पास मूव करने के लिए, इसको हम लोग सेलिंग के साइड में देख सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है आर ई सी लिमिटेड। अगर हम लोग को याद होगा, मैं आपको दो दिन पहले भी आर ई सी लिमिटेड सिमिलर ये कैंडल पे मैंने आपको सेलिंग करने के लिए बताया था। नेक्स्ट कैंडल मोमेंटम नहीं हुआ, स्टिल मैंने आप लोगों को बताया था इसको कंटिन्यू सेल कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे ट्रेंड लाइन था, एक इंपॉर्टेंट लेवल पे ट्रेड हो रहा था, ब्रेकडाउन हुआ, फिर आज कंटिन्यू हो रहा है। और अभी अगर देखेंगे इमीडिएट 140 के आसपास एक सपोर्ट है और उसी लेवल के आसपास अभी ये नेगेटिव कैंडल बनाया है। अगर ये कल फ्लो में निकलता है तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे कहीं पे और सपोर्ट नहीं है, समवेयर अराउंड 132, 130 के आसपास कहीं पे सपोर्ट दिख रहा है, तो बहुत बड़ा स्पेस ओपन हो जाता है। कल अगर ये फ्लैट खुलने के बाद वन फोर थ्री नाइन अगर ये क्रॉस करता है या फिर 140 क्रॉस करता है, हम लोग सेल कर सकते हैं। एक से दो रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा, वन इस टू टू आपका टारगेट रहेगा। ये मोमेंटम कंटिन्यू हो सकता है। दो दिन एक दिन, अ, नेगेटिव कैंडल बनाया, वेट किया, फिर कंटिन्यू हुआ। अभी एक सेलिंग प्रेशर में दिख रहा है, तो अगर कल फ्लैट खुलता है तो इसको हम लोग सेल कर सकते हैं। I hope ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करो फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.